नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करते हैं महाकाली की कृपा से आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आप सबको अस्तबली पीर बाबा की साधना बताऊंगा। यह साधना बहुत ही बड़ी साधना है। इस साधना को कर कर आप अस्तबली पीर जी की कृपा प्राप्त कर सकते हो, उनके साक्षात्कार दर्शन कर सकते हो। यह साधना पूरे इकतालीस दिनों की है। इस साधना को आप किसी भी रविवार के दिन शुरू कर सकते हैं या शुक्रवार को भी शुरू कर सकते हैं या मंगलवार को भी शुरू कर सकते हैं। इस साधना को आपने क्या करना है, रात्रि के दस बजे आपने यह साधना शुरू करनी है। पश्चिम दिशा की तरफ मुंह करके बैठे, अस्तबली पीर बाबा की फ़ोटो का आगे तेल का चिराग लगाएं, पांच गुलाब के फूल रखें, लो बाण की धूप जलाएं या अगरबत्ती जलाएं। फिर इस मंत्र को, जो मंत्र मैं आपको बताऊंगा, एक सौ एक बार जाप करें। यह मंत्र अपने आप में बहुत ही ताकतवर मंत्र है। अगर आपने पूरे इकतालीस दिनों तक इसकी साधना कर ली तो पीर अस्तबली जी आपके सामने साक्षात दर्शन देंगे, आपको दर्शन दे के आपके ऊपर आशीर्वाद देंगे। अब मैं आप सबको इनका मंत्र बताने जा रहा हूँ, कृपया ध्यान से सुने। ओम नमो आदेश गुरु जी को, सतनाम आदेश गुरु जी। अस्तबली अस्तबली पीर मेरे अस्तबली, तू सफ़ीदो धाम का है सरताज, सफ़ीदो धाम में तेरा डांका बाजे, वहाँ के हर पीर तेरे हुक्म के ताबेदार, तू हाजिर हो ना हो तो तीस रोज़ों की आन, पांच नमाज की आन, पांच वक्त की नमाज की आन, पीरो मुर्शिद की आन, मक्का मदीना की आन, ख्वाजा जिंदा पीर की आन, आदेश है तुझे हजरत सुलेमान का, पांच चिरागों की आन। शब्द साचा पिंड काचा, मेरे गुरु का इल्म साचा, दुहाई है नौ नाल चौरासी सिद्धों की दुहाई। यह मंत्र है दोस्तों। अगर इस मंत्र के बारे में आपको कोई भी जानकारी चाहिए या आप अस्तबली पीर की साधना करना चाहते हो तो इसके बारे में आप भगत नरेश कुमार पांचाल से संपर्क भी कर सकते हो। इसलिए दोस्तों आप अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। मैं आपको आगे चलकर और भी नई नई साधने बताऊंगा। धन्यवाद दोस्तों।